नमस्कार, स्वागत आप सभी का। मैं हूं आपके साथ प्रतीक्षा और एक बार फिर आज देश की बड़ी खबरों के साथ हम हाजिर हैं और कोशिश हमारी यही होती है कि एक क्लिक के जरिए आपको पता चले कि आज देश में क्या कुछ हुआ है। तो आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का उत्साह, जुनून, जोश पूरे देश में नजर आया। प्रधानमंत्री खुद देहरादून में थे और तकरीबन पचास हजार लोगों के साथ उन्होंने योगाभ्यास किया आज के दिन को ध्यान में रखते हुए। हालांकि उनकी मुद्राएं और योगा का अभ्यास जो स्थिति है वो बताती है कि वो रेगुलर, अ, योगा करते होंगे, तभी शायद इतना परफेक्ट और इतना सही योगाभ्यास करते वो नजर आए। बहरहाल तो आज पूरे देश में योग की धूम नजर आई। सेलिब्रिटीज से लेके पॉलिटिशियन से लेके तमाम आम लोग भी इस योगाभ्यास का हिस्सा बने और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर जिस तरीके का उत्साह सामान्य तौर पर होना चाहिए वैसी ही रंगत देश भर में नजर आई। प्रधानमंत्री मोदी के साथ उनके तमाम मंत्री भी जगह-जगह योगाभ्यास करते नजर आए। अ, साथ ही, अ, योगी आदित्यनाथ भी आज, अ, राज्यपाल राम नाईक के साथ लखनऊ में एक मंच पर नजर आए। उनके साथ, अ, म, गृह मंत्री राजनाथ सिंह भी थे। यानी तमाम वो मंत्री जो कि योगाभ्यास के लिए आज घरों से बाहर थे और अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस के लिए आज पूरी तरह से उत्साहित नजर आ रहे थे। चलिए आज के दिन के बाद अब अगली खबर का रुख कर रहे हैं। ममता बनर्जी एक बार फिर बहुत मुखर नजर आ रही हैं और उन्होंने कहा है कि बीजेपी आतंकी संगठन है, न सिर्फ मुस्लिम हिंदू बल्कि हिंदुओं को भी लड़ाने का काम बीजेपी कर रही है। लगातार जिस तरीके से ममता बनर्जी, अ, बीजेपी पर, अमित शाह पर, प्रधानमंत्री मोदी पर हमलावर रहती हैं, निश्चित तौर पर यह कहा जा सकता है कि ये एक और बहुत बड़ा वार है। देखना है कि बीजेपी के खेमे से इसका पलटवार कौन करता है और किन शब्दों में करता है। अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। अगली खबर का रुख कर रहे हैं। आपको बता दें नई दिल्ली, जी हां, दिल्ली वासियों के लिए एक और खबर है। दरअसल अभी दिल्ली वासी धरना की पॉलिटिक्स से उभर भी नहीं पाए हैं और एक और बहुत बड़ी समस्या उनके सामने खड़ी है, क्योंकि आम आदमी पार्टी जो मौजूदा सरकार है, बीजेपी और कांग्रेस तीनों सड़कों पर सियासत करने उतर रही हैं। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने, धरना खत्म हो चुका है और सड़क की सियासत शुरू हो चुकी है। दरअसल आम आदमी पार्टी एक जुलाई से पूर्ण राज्य का दर्जा देने की मांग को लेकर सड़कों पर आंदोलन करती नजर आएगी। इधर कांग्रेस ने यह तय किया है कि वो सरकार बखूबी अपना काम नहीं कर रही है, इस लिहाज से वो सड़कों पर प्रदर्शन करेगी। और बीजेपी ने दिल्ली के कुछ इलाकों में पानी की समस्या को लेकर सरकार के खिलाफ सड़क पर प्रदर्शन करने का, आंदोलन करने का कार्यक्रम बनाया है। यानी देखें तो दिल्ली वाले फिर एक बार परेशान होने वाले हैं, क्योंकि अब धरना की पॉलिटिक्स खत्म हो चुकी है और पॉलिटिक्स शुरू होने वाली है सड़क की। जी हां, सड़कों पर सियासत बहुत जल्द दिल्ली वालों को देखने मिलेगी। दिल्ली वैसे ही तमाम परेशानियों से जूझती रहती है। हाल ही में प्रदूषण की समस्या से लगातार जूझती रही है दिल्ली, अभी भी बहुत सामान्य स्थिति नहीं हुई है।
और भी अन्य समस्याएं हैं जिनसे दिल्ली वासियों को रूबरू होना पड़ता है, लेकिन फिलहाल सरकार और विपक्ष दोनों ही धरना पॉलिटिक्स के बाद अब सड़क की सियासत पर उतर रही हैं। बहरहाल अगली खबर का रुख करते हैं। आपको बता दें कि पेट्रोल और डीजल को जीएसटी के दायरे में लाने की मांग को लेकर लगातार पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान कह रहे थे, लेकिन अभी फिलहाल जो खबर है वो ये है कि एक ब्लूप्रिंट केंद्र सरकार ने तैयार कर लिया है। आपको बताएं कि तकरीबन 35 से 40 फीसद जो हिस्सा होता है वो टैक्स का होता है और ये जो हिस्सा होता है ये राज्यों की तरफ से लगाया जाता है पेट्रोल के लिए। इस लिहाज से ये थोड़ी सी बड़ी परेशानी हो सकती है क्योंकि जीएसटी को लेकर राज्य वो परेशानी में जा सकते हैं, क्योंकि पूरा पूरा जो वैट है वो उनका उस पर लगता है और केंद्र की तरफ से जो टैक्स लगता है। लेकिन अगर जीएसटी के दायरे में पेट्रोल डीजल आ जाता है तो एक जो केंद्र के एक अधिकारी ने एक जो ब्लूप्रिंट तैयार किया है उसके मुताबिक ये कि तकरीबन 28 परसेंट की जो जीएसटी का दायरा है उसमें पेट्रोल डीजल को ले आया जाए और इसके बाद जो सरकारी राज्य टैक्स है और value tax, value added tax यानी वैट है, उसे राज्य सरकारें अपने हिसाब से लगाएं, तब पेट्रोल और डीजल का कीमत तय हो। देखिए, जीएसटी को लेकर लगातार चर्चा हो रही थी कि पेट्रोल और डीजल को जीएसटी के दायरे में लाना चाहिए। एक खाका तैयार हो चुका है, सरकार की तरफ से ये तैयारी हो चुकी है। देखना है कि राज्य इसमें कितना समर्थन करते हैं, क्योंकि अगर पेट्रोल डीजल जीएसटी के दायरे में आते हैं तो ज्यादातर नुकसान राज्य को होगा, क्योंकि सबसे ज्यादा टैक्स उन्हीं के होते हैं पेट्रोलियम पदार्थों पर और पेट्रोल डीजल पर। इस खबर पर भी नजर बनी रहेगी। अगली खबर का रुख कर रहे हैं। आज एक तस्वीर की बात हम करेंगे जिसने सभी को बड़ा आकर्षित किया। दरअसल जिस तरीके से मैंने अपनी खबरों में बताया कि योगाभ्यास करते हुए आज तमाम मंत्री नजर आए, पीएम मोदी नजर आए, लेकिन एक तस्वीर ने जिसने सबका दिल खींचा या जिसने सबका ध्यान खींचा वो था योगी आदित्यनाथ का नया रूप। जी हाँ, आप अक्सर योगी आदित्यनाथ को परंपरागत वस्त्रों में देखते हैं जिसमें वो धोती पहने होते हैं, जिसमें उनके कंधे पर साफा होता है, लेकिन आज वो भी योग के लिए अपने परंपरागत वस्त्र को छोड़कर टी शर्ट में नजर आए। ये तस्वीर आप देख रहे हैं, टी शर्ट में योगी आदित्यनाथ योगाभ्यास करते नजर आए। और आपको बताएं कि आज दिन भर की तमाम तस्वीरों में सबसे बेहतरीन और सबसे अच्छी तस्वीर यही मानी जा रही है, क्योंकि इसी तस्वीर ने सभी का ध्यान खींचा है। तो इसी तस्वीर के साथ फिलहाल आज के लिए इतना ही। आपका आने वाला कल आज के दिन से कहीं ज्यादा बेहतर, कहीं ज्यादा अच्छा हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद, नमस्कार।